जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल ACP350 में। ये जानकर आपको प्रसन्नता होगी कि आज ये हमारी लास्ट क्लास होगी, यानी कि इससे पहले हम छह टॉपिक कवर कर चुके हैं। कहने का मतलब ये है आरओ और एआरओ में छह टॉपिक पूछे जाते हैं, जिसमें से हमने पाँच कंप्लीट कर लिए हैं। अब ये हमारा छठा और क्या लास्ट टॉपिक होगा। तो आज आर और ए आर के लिए ये हमारी लास्ट क्लास है। इससे पहले हमने छह टॉपिक कवर कर लिए हैं और आज हम पढ़ने जा रहे हैं Class 2 वाक्य और वर्तनी शुद्धि, जिसमें कि हम पढ़ेंगे विगत वर्ष की परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न संकलन। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। पहले प्रश्न में कह रहे हैं कि अधोलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, यानी कि एक शुद्ध है बाकी अशुद्ध है। तो शुद्ध जो है हमारा क्या है, बाजार हमारा शुद्ध हो जाएगा, बाजार। बाकी इधर दे रखे हैं अशुद्ध और इधर दे रखे हैं शुद्ध, तो इनको पढ़ते हुए चलेंगे व्याख्या में। बारात, बारात कैसे लिखा जाएगा, बारात, ये हमारा क्या हो जाएगा, शुद्ध। ये क्या है हमारा, अशुद्ध। ये लिखा है कालिदास, कालिदास, शुद्ध क्या हो जाएगा, कालिदास, कालिदास, यानी कि छोटी ई की मात्रा लगेगी ना कि बड़ी ई की। प्रश्न संख्या दो में हमसे कह रहे हैं कि निम्नलिखित में सही विराम चिन्ह से युक्त वाक्य का चुनाव कीजिए। सही से युक्त है, ठीक है, तो सही कौन सा होगा हमारा इसमें, सही हो जाएगा हमारा ए। सही कौन सा हो जाएगा हमारा ए। एक मिनट, सही विराम चिन्ह युक्त शब्द की, हाँ ठीक है, ए हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि कहा है ना कि सुनो सुनो वह गा रही है, सुनो सुनो वह गा रही है, तो एक सुनो के बाद आएगा कोमा, फिर अगले सुनो के बाद आएगा कोमा, फिर सीधा वाक्य हो जाएगा वह गा रही है। राम लक्ष्मण शत्रुघ्न पधारे हैं, इसमें दे दिया हमारा ये विस्मय आदि बोधक एक्सक्लेमेटरी साइन, जो कि गलत है। राम आ, क्या आप हरिद्वार से आ रहे हैं, क्वेश्चन मार्क नहीं लगा, ये इसलिए गलत हो गया। राम नरेश गोबर गणेश हैं, योजक चिन्ह नहीं आएगा, ये इसलिए गलत हो गया। ठीक, प्रश्न संख्या दो तीन की ओर।
प्रश्न संख्या तीन। तीन में पूछ रहे हैं निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य है। शुद्ध अशुद्ध की क्लास है तो शुद्ध अशुद्धि पूछते रहेंगे ये तो बस। तो बता दो इन्हें, ए हमारा जो है, ए हमारा जो कैसा है, श्री कृष्ण के अनेक नाम हैं, शुद्ध है। व्याख्या देखते हुए चलेंगे। व्याख्या में क्या कह रहे हैं? व्याख्या में कह रहे हैं कि अशुद्ध जो है हमारा क्या है, छात्रों ने प्रधानमंत्री को अभिनंदन पत्र प्रदान किए। प्रदान जो शब्द है ये नहीं आएगा, प्रदान की जगह क्या आ जाएगा, अर्पित किए, अर्पित किए। अगला है कि साहित्य और जीवन का घोर संबंध है, तो घोर नहीं आएगा, क्या आएगा, अभिन्न संबंध है या फिर घनिष्ठ संबंध है, अभिन्न संबंध आएगा, ठीक, घोर नहीं आएगा। चार में पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से किस एक वाक्य के एक शब्द में व्यंजन वर्ण संबंधी अशुद्धि है, व्यंजन वर्ण संबंधी अशुद्धि है। रा, उसे धोखा देकर लूट लिया, धोखा, धोखा ऐसे नहीं लिखा जाता है, धोखा कैसे लिखा जाएगा, क्या आएगा, हम्म, खा आएगा, क्या आएगा, खा आएगा। प्रश्न संख्या पांच, निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य, शुद्ध शब्द है, शुद्ध शब्द है, कौन सा है शुद्ध? शुद्ध है हमारा लब्ध प्रतिष्ठ, लब्ध प्रतिष्ठ, इसमें ठा कर दिया, इसमें क्या कर दिया, प्रा कर दिया, इसमें भी यही प्रा कर दिया, गलत हो गया, ठीक है। छह नंबर, एक शुद्ध वाक्य है, एक वाक्य शुद्ध है और क्या है, डी वाला, कृपया एक गिलास पानी दीजिए, कृपया एक गिलास पानी दीजिए। व्याख्या में देखेंगे, व्याख्या में कह रहे हैं कि वह सातवें, सातवीं होगा, सातवें कक्षा क्या होता है, सातवीं होता है, ये रहा सातवीं। सरयू नदी का घाट नहीं होता है, पाट होता है। सरयू नदी का घाट बहुत लंबा है, नहीं पाट बहुत लंबा है। जो लोग बाहर जाना चाहते हैं वे जा सकते हैं, जो लोग बाहर जाना चाहते हैं वे जा सकते हैं। वह जो है गलत है, यहाँ पर वे नहीं होना चाहिए, वह की जगह क्या हो गया, वे आएगा। सातवां कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से एक शुद्ध वर्तनी में हलंत संबंध अशुद्धि है, हलंत संबंधी अशुद्धि इसमें है और वो किसमें है, ये श्रीयुत में, श्रीयुत में अशुद्धि है, ता में हलंत नहीं लगेगा, बाकी सब में लगेगा, श्रीमान में लगता है और परिषद में लगता है और सम्राट में लगता है। आठ, आठ में पूछ रहे हैं कि किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है, किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है, शुद्ध वर्तनी बतानी है और वो क्या है, कर्पूर। और पढ़ते क्या है, कपूर कपूर कपूर, और होता क्या है, कर्पूर, ठीक है। बाकी ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत। नौ, किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है, किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है, किसकी शुद्ध है, अंतर्धान की शुद्ध है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। व्याख्या देखेंगे।
व्याख्या में देखेंगे, इधर अशुद्ध है और इधर शुद्ध है। निरोग क्या होता है? निरोग, बड़ी की मात्रा लगेगी। संन्यासी नहीं, संन्यासी, यहाँ अंक की बिंदी की त्रुटि है। अहिल्या में हाथ पे ई की मात्रा नहीं लगेगी, अहिल्या ऐसे लिखा जाएगा ये, ठीक है। प्रश्न संख्या दस, दस में क्या कह रहे हैं? कौन सा वाक्य शुद्ध है? इसमें शुद्ध वाक्य बताना। ए शुद्ध है, मैं केवल इतना चाहता हूँ, मैं केवल इतना चाहता हूँ, ये शुद्ध है। बाकी व्याख्या देखेंगे किसमें क्या क्या त्रुटि है। शराब पीना विष से भयंकर है, शराब पीना विष से भयंकर है, ये शराब विष से भयंकर है, पीना तो है ही है। अशुद्ध, दिन दहाड़े डाका और चोरी करते हैं, दिन दहाड़े डाका और चोरी करते हैं, शुद्ध रूप क्या होगा? दिन दहाड़े डाका मारते, दिन दहाड़े डाका मारते और चोरी करते हैं। अशुद्ध है कि मैं केवल इतना ही चाहता हूँ, ही क्यों आएगा? ये निपात शब्द है, इसको हटाइए। मैं केवल इतना चाहता हूँ। ग्यारह नंबर देखेंगे। ग्यारह नंबर में कह रहे हैं कि कौन सा वाक्य अशुद्ध है? तीन शुद्ध है, एक अशुद्ध होगा, अशुद्ध वाला देखना है, कौन सा अशुद्ध है। इसका तात्कालिक प्रभाव पड़ा, इसका तात्कालिक प्रभाव पड़ा, ठीक है। पत्र किसके नाम पर लिखा गया? ये गलत है, ये गलत है। एक रुपए में कितने पैसे होते हैं? ये सही है। भारत एक समृद्धशाली देश है, भारत एक समृद्धशाली देश है, ये भी सही है। पत्र किसके नाम पर लिखा गया? अशुद्ध है, अशुद्ध है। इसका शुद्ध रूप क्या होगा? पत्र किसके नाम लिखा गया, पर नहीं, नाम लिखा गया होगा। ये पूछ रहे हैं बारे में मैं कि कौन सा वाक्य शुद्ध है, कौन सा वाक्य शुद्ध है, बताइए कौन सा शुद्ध है। मेरे लिए ठंडी बर्फ और गर्म आग लाओ, तो बर्फ तो होती ठंडी है, उसमें ठंडी लगाने की आवश्यकता है। गर्म आग, आग गर्म ही होती है, लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। आगे देखेंगे व्याख्या में क्या कह रहे हैं। व्याख्या में कह रहे हैं कि ये तो हमने बता ही दिया, मेरे लिए बर्फ और आग लाओ, ये सही हो जाएगा। व्यायाम करना चाहिए जिससे कि स्वस्थ रहें, तो इतना जटिल क्यों बना दिया ये, सादा सादा लिखिए, व्यायाम करना चाहिए ताकि स्वस्थ रहें। एक एक करके सभी मर गए, के नहीं आएगा, एक एक कर सभी मर गए। तुम्हारा ये कहना मेरे लिए बड़ी बात होगी, होगी नहीं होगा, होगा आएगा, ठीक है। तेरह में क्या कह रहे हैं, तेरह में क्या कह रहे हैं, अशुद्ध वाक्य पूछ रहे हैं, अशुद्ध वाक्य, शुद्ध अशुद्ध की ही क्लास है, तो शुद्ध शब्द, शुद्ध वर्तनी, शुद्ध वाक्य, शुद्ध शब्द, इस तरह की ही चीजें पूछते रहेंगे।
देखना हमको ये है कि पैटर्न क्या है, लैंग्वेज क्या है, रिपीटेशन को इस क्वेश्चन की हो रही है, इसलिए हम प्रीवियस ईयर पढ़ते हैं, ठीक है। तो बोर मत होना बिल्कुल भी। हमें कौन कौन सी चीजें देखनी है इसमें, रिपीट, कौन कौन से क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, और क्या देखना है, लैंग्वेज, लैंग्वेज यानी कि भाषा क्या है, ठीक है। और क्या देखना है, रिपीटिशन देखना है, और भाषा क्या है, और वर्तनी वगैरह तो हम देखते चलेंगे, अपना रिवीजन कर रहे हैं एक तरह से, ये मान लीजिए। तो प्रश्न संख्या तेरह, अशुद्ध वाक्य है, अशुद्ध वाक्य बताना है। पूजास्पद, पूजास्पद कुछ नहीं होता, यही अशुद्ध। पूजास्पद व्यक्ति का सम्मान करना चाहिए, पूजास्पद शब्द की वर्तनी अशुद्ध है, देखा, इसका शुद्ध रूप क्या होगा, पूजास्पद, पूज्यास नहीं पूजास, पूरा जाएगा, ठीक है, जबकि शेष वाक्य शुद्ध है, शेष शुद्ध है। आ जाइए आगे, चौदह में कह रहे हैं कि शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है, बताते हैं। सृष्टि ऐसे नहीं लिखा जाएगा, अभियांत्रिक भी ऐसे नहीं लिखा जाएगा, समुद्रिक भी नहीं होता है, अनाधिकार, अनधिकार ये सही है, अनधिकार। अब व्याख्या देखेंगे बाकी के शब्द कैसे लिखे जाएंगे। सृष्टि ऐसे लिखा जाएगा, सृष्टि ऐसे नहीं। आभ्यांतरिक बड़ा आ बनेगा, सामुद्रिक बड़े आ की डंडा लगेगा, मात्रा लगेगी। अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द, अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है, पांचवा, ये अशुद्ध है, पांचवा अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप क्या होगा, पूरा चंद्र बिंदु लगेगा, पांचवा। उंगली सही है, बांस सही है, दांत सही है। दांत से याद आया डॉक्टर शमसुल हसन उर्फ दांत। सोलह नंबर पे है कि वर्तनी की दृष्टि से निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द है, वर्तनी की दृष्टि से निम्नलिखित में शुद्ध शब्द है, कौन सा है, अनुग्रहीत, अनुग्रहीत, ये वाला रानी आएगा, अनुग्रहीत ये नहीं आएगा, और ये बड़ी की नहीं आएगी, छोटी की है, लेकिन रे टांग दिया तो सीधा से क्या बनना है, सी ही बनना है। सत्रह नंबर पे है वर्तनी शुद्ध है, किसकी वर्तनी शुद्ध है, आधिकारिक गलत है, अधिकारक गलत है, आधिकारिक गलत है, क्या आधिकारिक, आधिकारिक। अठारह, प्रश्न संख्या अट्ठारह में कह रहे हैं कि एक वाक्य जो शुद्ध है वह है, शुद्ध वाक्य बताना है इन्हें, इनमें से शुद्ध कौन सा है, कौन कौन से हैं वाक्य देखेंगे एक बार।
उसने मुक्त कंठ से बड़ाई की, मुक्त कंठ से बड़ाई की, वो क्या होता है? मुक्त हस्त धन लुटाया उसने, हाँ ये सही है। समस्त प्राणी मात्र, ये क्या होता है? आपकी आयु चालीस वर्ष है, दो बार कैसे आ गया? आयु भी आ गया, वर्ष भी आ गया। व्याख्या देखेंगे क्या बता रहे हैं। उसने मुक्त कंठ प्रशंसा की, प्रामाणिक क्या है? शुद्ध, इनके अच्छा शुद्ध दे रहे हैं, शुद्ध रूप, मुक्त कंठ प्रशंसा की, ठीक है। प्राणी मात्र का कल्याण करो, आपकी अवस्था चालीस वर्ष है, ठीक है। ये जो है शुद्ध है उनके, जो अभी ऊपर हम पढ़ के आए थे। उन्नीस नंबर प्रश्न में कह रहे हैं कि निम्नलिखित में एक वर्तनी शुद्ध है, यानी एक की वर्तनी शुद्ध है और तीन की क्या है, गलत है। तो डायरेक्ट व्याख्या पहुँचते हैं ना। अच्छा एक की ऊपर से ही देखनी पड़ेगी। सी कब ये त्रिशुद्ध है, बाकी नूपुर ऐसे नहीं लिखा जाएगा, ऐसे लिखा जाएगा, बड़ी की मात्रा लगेगी पापे, ना पे बड़ी की पापे छोटी की। स्मरण ऐसे नहीं लिखा जाएगा, स्मरण ऐसे लिखा जाता है। यहाँ रा टांग के इन्होंने शॉर्टकट मार दिया, जबकि रा पूरा बनेगा। परिस्थिति ऐसे नहीं, परिस्थिति ऐसे लिखी जाएगी, ठीक है। तापे बड़ी की नहीं छोटी की ही मात्रा रहेगी। प्रश्न संख्या बीस में कह रहे हैं कि वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है, वर्तनी की दृष्टि से परीक्षा शुद्ध है, परीक्षा कुछ नहीं होता, परीक्षा कुछ नहीं होता और परीक्षा कुछ नहीं होता, परीक्षा होता है, ठीक है। पर जो भी है, प्रश्न संख्या बीस के बाद से शायद माइक बंद था, आप देख लेना उसको, पढ़ लेना खुद ही। और हम पहुँच गए थे चौबीस पे, पच्चीस से शुरू कर रहे हैं हम दोबारा, ठीक है। पच्चीस से देखिए, एक वाक्य जो शुद्ध है और वह है, कौन सा है? एक वाक्य शुद्ध है वह है, कौन सा है? ए, उस जंगल में प्रातःकाल का दृश्य बहुत सुहावना होता था, होता था, ठीक है। अशुद्ध ये नीचे व्याख्या बॉक्स में हम पढ़ते हुए चलेंगे। ये कह रहे हैं बाघ और बकरी एक घाट पानी पीती हैं, तो पीती हैं नहीं होगा, पीते हैं होगा। जैसे कि हमने पिछली क्लास में पढ़ा था कि जो लिंग है वो किससे, आखिरी वाली क्रिया से या आखिरी वाली संज्ञा से परिवर्तित होगा। तो संज्ञा सर्वनाम या लिंग आखिरी वाला क्या है? बाघ और बकरी एक घाट पानी पीती हैं नहीं, बल्कि क्या होगा, पीते हैं, ठीक है।
अशुद्ध है, उन्होंने इस बात पर आपत्ति प्रकट की, प्रकट नहीं की। आपत्ति की तो आपत्ति प्रकट करना ही हो गया, ये इसकी आवश्यकता नहीं है। उन्होंने इस बात पर आपत्ति की, इतना ही काफी हुआ। तमाम देश भर में है, तमाम भी, भर भी यह बात फैल गई। तो क्या हो जाएगा, शुद्ध रूप क्या हो जाएगा, संपूर्ण, सॉरी संपूर्ण देश में यह बात फैल गई, संपूर्ण हो जाएगा, ठीक है। छब्बीस नंबर, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध क्या है इसमें, डायरेक्ट नीचे आ जाइए, इसको देखेंगे डायरेक्ट। ये अशुद्ध है, ये शुद्ध है। पूजनीय आधा जा है जो कि पूरा बनेगा, पूजनीय होता है, पूजनीय नहीं होता। तत्कालिक नहीं होता, तात्कालिक होता है। पैतृक में ये वाला नहीं, ये वाला बनेगा पैतृक, त्रा नहीं बनेगा, ता में रा लटकेगा, ठीक है, पैतृक। सत्ताईस प्रश्न नंबर, इतना जूम कैसे हो गया, एक मिनट, इतना ठीक है। प्रश्न संख्या सत्ताईस, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताइए। अनुग्रहित, अनुग्रहित ये शुद्ध है, बाकी अशुद्ध है। अट्ठाईस में पूछ रहे हैं कि अधोलिखित शब्द युग्मों में कौन सा शुद्ध है? पति पत्नी, यही शुद्ध है। पति पत्नी, छोटी की मात्रा आ गई, पत्नी पे गलत हो जाएगा। पति पत्नी ता पूरा हो गया, पति पत्नी ये भी गलत है, ये सही है हमारा। उनतीस, उनतीस में कह रहे हैं कि वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द सही नहीं है, यानी कि शुद्ध नहीं है, सीधी सी बात है। कौन सा नहीं है? बी नहीं है, अधीन नहीं होता है, अधीन होता है यानी कि छोटा आ बनेगा। बाकी प्रतिनिधिक सही है, आध्यात्मिक सही है, आभ्यंतरिक सही है। तीस में कह रहे हैं कि कौन सा शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है? कवयित्री होता है, कवयित्री नहीं होता। घनिष्ठ होता है, ठ, ये हाँ घनिष्ठ, यही शुद्ध है, सही है। चिन्ह में चिन्ह होता है, हाँ पहले ना बाद में, जो बताया था। ईर्ष्या, ईर्ष्या में एक मिनट, ये दिखाई देना आपको, अरे ये दे तो रखे हैं व्याख्या में, काहे इतना परेशान हो रहे हैं, व्याख्या में लिखे हैं, देखिए। ये है ईर्ष्या शुद्ध, ये है कवित्री शुद्ध और ये है चिन्ह शुद्ध, ठीक है। इकतीस में पूछा है एक शब्द की वर्तनी अशुद्ध है, यानी तीन की सही है, अशुद्ध किसकी है? आजीविका, आजीविका नहीं अजीविका होता है। शुद्ध रूप क्या होता है? आजीविका, यानी कि इस वी पे भी मात्रा चढ़ेगी छोटी ई की। बत्तीस नंबर, कौन सा शब्द वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है? कौन सा शुद्ध है? ए निरहंकारी, बाकी ये गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। इसमें पैतृक ऐसे लिखा जाएगा, जागृति ऐसे और निर्दय ऐसे लिखा जाएगा, ठीक है।
तैतीस में क्या है कि शुद्ध वाक्य चिन्हित करें। शुद्ध वाक्य चिन्हित कीजिए, डी चिन्हित कर दीजिए। खेद है कि आपने मेरे पत्रों का कोई उत्तर नहीं दिया, इनको खेद है। क्षोभ है, क्षोभ नहीं होता है। दुख है कि आपने मेरे पत्र का उत्तर नहीं दिया, दुख नहीं होगा, खेद होता है। जैसे असुविधा के लिए खेद होता है, वैसे ये भी एक असुविधा होगी हमारे लिए कि सामने वाले ने हमें रिप्लाई नहीं दिया। शोक है, शोक क्या कोई मर गया जो शोक है। चौंतीस नंबर, शुद्ध वर्तनी पूछ रहे हैं, क्या हिंस, हिश्र, ये शाह में रा लटक रहा है इस तरह से, ये हिश्र, ठीक है, ये रखा है ना हिश्र। भास्कर का शुद्ध रूप भास्कर होगा, रुपया का क्या रुपया हो जाएगा, और बादाम का क्या बादाम हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पैंतीस नंबर, एक वाक्य अशुद्ध है और वो है ये कि तूफान, देख रहे हैं, तूफान में सैकड़ों लोग मर गए। तूफान होता है, तूफान होता है, तूफान क्या होगा, तूफान। छत्तीस नंबर पूछ रहे हैं वाक्यों में एक अशुद्ध है, एक अशुद्ध है वो है ये, छात्रों ने पंडित नेहरू को अभिनंदन पत्र प्रदान किया, भेंट किया होना चाहिए है, अर्पण किया हो जाएगा, चलो छोटे हैं इसलिए अर्पित किया, अर्पण किया है। आगे बढ़िए सैंतीस नंबर में, सैंतीस नंबर कह रहे हैं लिंग की दृष्टि से एक शुद्ध है। लिंग की दृष्टि से कालिदास की पत्नी बहुत बुद्धिम-, बुद्धिमती होता है। सावित्री के पुत्रवान होने का पुत्रवती होगा। लक्ष्मीबाई बहुत बलवान थी, बलवती होगा। भगवती लक्ष्मी भक्त पर प्रसन्न हुई हैं, ये सही है, डी ये सही है। अड़तीस देखेंगे, कह रहे हैं कि वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है, कौन सा है जी? बी शुद्ध है, विवर्त, बाकी ये चिन्ह इसको मतलब रट लो, बहुत पूछा जा रहा है। अनुग्रहित भी पूछा जा रहा है, विरहिणी, ये चिन्ह और अनुग्रहित इनको इम्पोर्टेंट में लगा दीजिए, और यहाँ पे लिखा भी है देखो इम्पोर्टेंट। शुद्ध ये है, शब्द ये हैं और उनकी शुद्ध वर्तनी ये है। चिन्ह नहीं होता, चिन्ह होता है। अनुग्रहित नहीं, अनुग्रहित होता है। और विरहिणी नहीं, विरहिणी होता है। उनतालीस, शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए जी यहाँ पे। ज्योत्सना, इसको भी इम्पोर्टेंट मान लीजिए हमारी तरफ से।
इतना लंबा नहीं है, इतना सा है, I am P, ज्योत्सना, ठीक है। इसको जो है इम्पोर्टेंट लगाएंगे, आंसर नहीं है ये हमारा, ये हम बस इतना बता रहे हैं कि ये इम्पोर्टेंट शब्द है, आएगा ही आएगा। आंसर हमारा है ये ज्योत्सना, इस तरह से लिखा जाता है, देख लीजिए। चालीस में कह रहे हैं कि वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है, कौन सा अशुद्ध है? कोमलांगी, सम्मिलित, उत्कर्षता, अनुग्रहित, कौन सा बताइए, कौन सा लग रहा है? ये उत्कर्षता कैसे लिखा जाएगा? उत्कर्ष, शुद्ध शब्द क्या है? उत्कर्ष। कोमलांगी, सम्मिलित और अनुग्रहित शुद्ध दृष्टि क्या है? वर्तनी दृष्टि इनकी शुद्ध है। इकतालीस में कह रहे हैं एक शुद्ध वाक्य है और वह है, कौन सा है वह? देखें ऑप्शन। प्रत्येक विद्यार्थी को चाहिए कि वह हिंदी की अनेक पुस्तकें पढ़े। हर एक विद्यार्थी, है? हर एक तो नहीं होगा यार, गलत है ये। हर एक विद्यार्थी, ये भी गलत है। अभी तक तो ये सही है। डी और देखो, डी में है हर एक विद्यार्थी, मतलब ए ही सही है, हर एक तो होगा ही नहीं ना। बयालीस में कह रहे हैं कि एक वाक्य अशुद्ध है और वह है, एक वाक्य अशुद्ध है और वह है सी, उसके घर के पास एक मिठाई की दुकान है। उसके घर के पास है मिठाई की एक दुकान है, होता एक मिठाई की दुकान। अच्छा पूछ भी तो अशुद्ध रहा है, सही है, तो यही ऑप्शन सही है। तैतालीस पे आ गए हम। शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करें, क्या है? देदीप्यमान, देदीप्यमान, ये शुद्ध है, बाकी सब अशुद्ध है। इसकी देख लीजिए स्ट्रक्चर, वेशभूषा क्या है इसकी, ये शुद्ध है, बाकी सब अशुद्ध है। कैसे लिखा गया है देख लीजिए। चवालीस पे है कि निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाला कौन सा है? अशुद्ध वर्तनी इनमें से किसकी है? कौतूहल, अनधिकार, निरपेक्ष, पौराणिक है। णीक नहीं अणिक होता है, छोटी की मात्रा लगेगी, यही है। तो पैंतालीस पे शुद्ध वाक्य है, शुद्ध वाक्य पूछा है और वो है सी। यह कविता अनेक भाव प्रकट करती है, मुझसे काम संभव नहीं होगा। व्याख्या देखेंगे इन सब की। व्याख्या देखिए कि मुझसे काम संभव नहीं होगा हट जाएगा, वह बिल्कुल बात नहीं करता, और इन दोनों में यही अंतर है, ठीक है, ये शुद्ध है।
सैतालीस पे आ गए हैं। पूछ रहे हैं कि अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। अशुद्ध वाक्य का चयन है, वो है बी। देश की वर्तमान मौजूदा, वर्तमान और मौजूदा दोनों शब्द एक साथ नहीं आएँगे। पुलिस द्वारा डाकुओं का पीछा किया गया सही है, मैं पुस्तकालय में नियत समय पर पहुँचता हूँ, ये भी सही है। तुम चिंता ना करो, मैं कोई ना कोई रास्ता निकालूँगा, ये भी सही है। अड़तालीस में पूछ रहे हैं, निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य है। अशुद्ध वाक्य पूछ रहे हैं और वो है, विंध्याचल पर्वत पर अनेक वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। ये उसके मन की था हाथ नहीं आती, था नहीं बात हाथ नहीं आती, इस तरह कुछ होगा। विंध्याचल पर्वत पर अनेक वनस्पतियाँ पाई जाती हैं, वाक्य अशुद्ध है। इसका शुद्ध रूप होगा विंध्याचल पर अनेक, हाँ विंध्याचल पर्वत का नाम है ना, तो विंध्याचल भी लिख दिया और पर्वत भी लिख दिया, दोनों चीजें एक साथ नहीं आएँगी ना। फोर्टी नाइन यानी कि उनचास में कह रहे हैं निम्नलिखित में अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है, और वो है पूज्यास्पद। और इसको डालेंगे किसमें, इंपॉर्टेंट, महत्वपूर्ण की सूची में डालिए, रिपीट हो रहा है। प्रश्न संख्या पचास, सेंचुरी पे आ गए इसलिए इसको बढ़िया कर कर देते सजा देते हैं। लिंग की सेंचुरी थी, हाफ सेंचुरी। लिंग की दृष्टि से एक वाक्य गलत है, दही मीठी है, मीठी होती है दही, मीठा होता है दही, कहाँ है मीठा, ये रहा, मीठा होता है दही। अगला प्रश्न है हमारा इक्यावन, और पूछ रहे हैं शुद्ध वर्तनी वाला शब्द, शुद्ध वर्तनी का शब्द है और क्या है, अंतर्धान। अंतर्धान, अंतर्धान को भी वही महत्वपूर्ण की दृष्टि में डालना ही पड़ेगा, ठीक है, महत्वपूर्ण डालो इसको, कई बार पूछा जा चुका है, आगे भी पूछे जाने की संभावना है। बावन में कह रहे हैं कि शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, क्या है, प्रशंसा। प्रशंसा, प्रशंसा सही है, बाकी जो तीन दे रखे हैं वो गलत हैं। अब आ गई बात हमारी चौ तिरपन की ओर। तिरपन में पूछ रहे हैं शुद्ध वाक्य क्या है, शुद्ध वाक्य बताइए भाई ने। आज रेणु देवी का व्याख्यान होगा, आज रेणु देवी का व्याख्यान होगा, ये शुद्ध है। और बाकी यहाँ मीठे पानी का एक कुआँ है, ये गलत है। और जी ये है कि बाकी तो गलत ही है, पढ़ के क्या ही बताऊँ, वैसे टाइम वेस्ट होगा। चौवन कह रहे हैं कि एक वाक्य शुद्ध है, कौन सा, डी, मुझसे यह काम संभव नहीं, और ये चरखा काटना चाहिए, काटना होता है, चलाना होता है। उसने मुक्त हस्त से धन लुटाया, उसने मुक्त हस्त से धन लुटाया, हम्म? एक साथ आना चाहिए ना, अलग अलग कर दिया। व्याख्या दे रखी नीचे से देखते हैं।
ये है। चरखा चलाना, कातना नहीं चलाना, मुक्त हस्त नहीं, मुक्त हस्त इस तरह से एक साथ आएगा। और हमारे यहाँ तरुण नवयुवकों, तरुण भी नवयुवक भी बात तो एक ही है। आगे बढ़ते हैं। पचपन पे पूछ रहे हैं कि कौन सा शब्द शुद्ध है, कौन सा शुद्ध है इनमें से, ठीक है, वो है भीष्म। बाकी जो अशुद्ध दे रखे हैं इनको देखिए, भस्म, फाल्गुन और मृन्मय, इनके शुद्ध क्या हो जाएंगे? भस्म का हो जाएगा भस्म, और फाल्गुन का हो जाएगा फाल्गुन, और मृन्मय का हो जाएगा मृण्मय, ठीक है, अणा बन जाएगा। हम्म, छप्पन की ओर, छप्पन में क्या पूछ रहे हैं? निम्नलिखित में कौन सा वाक्य शुद्ध है? कौन सा शुद्ध है? राम और श्याम में संबद्ध चर्चा, राम और श्याम संबंधी चर्चा गलत है, राम और श्याम विषयक चर्चा गलत है, संबंधित चर्चा गलत है। कौन सी? संबद्ध चर्चा। सत्तावन में क्या है? कौन सा शब्द वर्तनी की दृष्टि से गलत है? पांचवा तो सही है, गांधी भी ऐसे लिखा जाता है, बांस भी ऐसी, आंख ऐसे नहीं लिखा जाता। इसमें क्या आएगा? वही ये अट्ठावन। शब्दों में वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है? वर्तनी की दृष्टि से पुष्पांजलि ऐसे लिखा जाएगा, भास्कर ऐसे ही, उज्जवल ऐसे ही, और निरपराध ऐसे नहीं, निरापराध ऐसे नहीं, क्या हो जाएगा वो? निरपराध हो जाएगा बेचारा। 59 में कह रहे हैं कि अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, कौन सा है? मिथिलेश कुमारी अशुद्ध है। इसका शुद्ध देखिए क्या होगा, मिथिलेश कुमारी अशुद्ध है, शुद्ध क्या होगा? मिथिलेश कुमारी, मिथिलेश कुमारी, थापे भी छोटी की मात्रा लगेगी। प्रश्न संख्या साठ में कह रहे हैं एक शब्द अशुद्ध है, कौन सा अशुद्ध है? बी, नौकर नहीं नौकर होता है, दो मात्रा लगेंगी, ठीक है। नौकरी, नौकरी या नौकर बात मतलब कि हमारा तो ए उस पर ना की मात्राओं से था शुद्ध अशुद्ध की बात, वो हमने देख लिया। प्रश्न संख्या साठ, इकसठ पे आ गए। अशुद्ध वर्तनी है तो नीलबटा सन्नाटा है, व्याख्या देखनी पड़ेगी। चरमोत्कर्ष, चरमोत्कर्ष बाद में दोनों शुद्ध वर्तनी वाले शब्द हैं, जबकि पुनरुत्थान शब्द अशुद्ध है जिसका शुद्ध रूप क्या होगा? पुनरुत्थान, यानी कि ऐसे लिखा जाएगा। तथा हिरण्यकश्यपु इस तरह से का शुद्ध रूप कश्यपु ये है। नोट, आयोग ने इसे मूल्यांकन से बाहर कर दिया, इसलिए इन्होंने कोई उत्तर नहीं दिया है।
प्रश्न संख्या तिरसठ में कह रहे हैं कि अशुद्ध वाक्य क्या, कौन सा है? वो ये है, एक गुलाब की माला खरीद लेना। एक गुलाब की नहीं होता भैया, गुलाब की होता है। अच्छा, इसमें मैं आपको यहाँ समझाना चाहूंगा, थोड़ा सा समय लूंगा। इन्होंने लिखा ना कि एक गुलाब की माला, तो एक गुलाब की माला से यहाँ जो इनका तात्पर्य है, मंतव्य जो है वो ये है कि फूल जो होगा गुलाब का वो एक ही होगा माला में, जबकि ऐसा नहीं होता है। माला में तो कई फूल होते हैं, मतलब फूलों की बनी हुई होती है वो तो। तो इसको शुद्ध रूप क्या कहेंगे कि गुलाब के फूल की, गुलाब के, ये देखो एक गुलाब की माला, नीचे देखेंगे अभी और ज्यादा क्लियर हो जाएगा, एक मिनट का समय दो। हम्म, ये रहा, एक गुलाब की माला खरीद लेना अशुद्ध है क्योंकि इसमें एक गुलाब की माला के स्थान पर गुलाब की एक माला प्रयुक्त होगा, ठीक है, यानी गुलाब की एक माला, यानी कि माला जो होगी जिसमें बहुत सारे फूल होंगे वो किसके होंगे, गुलाब के होंगे, तो गुलाब की एक माला ये शुद्ध होगा। और अगर हम ये कहें कि एक माला, ये जो है कि एक गुलाब की माला, तो एक गुलाब से मतलब है सिंगल फ्लावर, सिंगल रोज, और सिंगल रोज की कोई माला होती नहीं है, तो ये मंतव्य होता है इनका। इस तरह के और भी आएंगे आगे मैं और बताता चलूंगा आपको अच्छे से, और ज़्यादा क्लियर होगा। चौसठ में कह रहे हैं कि एक वाक्य अशुद्ध है, इस बात का स्पष्टीकरण करना आवश्यक है। यही होगा जहां तक है। प्याज तीखा होता है, हैं, और क्या है, आप इतनी देर में क्यों आए, देर से आए होगा। प्रत्येक श्रमिक को दो रुपए मिले, अच्छा तो उत्तर हो जाएगा ए। स्पष्टीकरण के साथ, स्पष्टीकरण के साथ करना का प्रयोग त्रुटिपूर्ण है, ठीक है, खाली स्पष्टीकरण ही होता तो तो चल जाता। पैंसठ, प्रश्न संख्या पैंसठ, शुद्ध वाक्य कौन सा है? और वो है सी, बादशाह ने मुक्त हस्त धन लुटाया। ये मुक्त हस्त पीछे पड़ गया है, ध्यान रखना, महत्वपूर्ण की सूची में डाल लेना इसे। ये है कौन सा वाक्य अशुद्ध है, कौन सा अशुद्ध है जी इसमें? ए अशुद्ध है, वह अनेकों मामलों में गवाता, अनेक होगा अनेकों नहीं होगा। सड़सठ में है कि निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। शुद्ध वाक्य का चयन करना है हमें, और वो है हमारा ये शानसार, ओ सॉरी, सांसारिक समस्याओं में सभी फंसे हैं। व्याख्या देखते हैं, मजेदार चीज होती है इसमें। ये शुद्ध रहे, ये शुद्ध रहे। निरपराध व्यक्ति को दंड क्यों मिला? व्यक्ति नहीं होगा, निरपराध ही होगा खाली, निरपराध को दंड क्यों मिला? हिंदी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, देवनागरी एक लिपि ही है, तो लिपि बार बार क्यों? हिंदी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, हिंदी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, सेम सेम कर दिया। हिंदी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, हिंदी ठीक है, देवनागरी सही है, लिपि में लिखी जाती है, अभी भूल गए क्या? लिपि नहीं आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर लिपि नहीं आएगा, क्योंकि देवनागरी एक लिपि ही है। देवनागरी भी लिख दी, लिपि भी लिख दी, बात तो एक ही रही ना। तो यहाँ से लिपि हट जाएगा, ठीक है, लिपि हटते ही ये शुद्ध हो जाएगा। आगे है अत्यधिक दुख सहा नहीं जाता, अत्यधिक दुख सहा नहीं जाता, एक आ का डंडा जो एक्स्ट्रा लग गया यहाँ पे वो हट जाएगा तो शुद्ध हो जाएगा। अत्यधिक दुख सहा नहीं जाता, ये शुद्ध है। अत्यधिक दुख सहा नहीं जाता, ये अशुद्ध है। अड़सठ में कह रहे हैं कि एक वर्तनी शुद्ध है, एक की वर्तनी शुद्ध है और वो क्या है? सी, अनन्नास। देख लो अनन्नास में कितने ना बनने, कैसे लिखा जाएगा देख लो खूब गौर से। ये शुद्ध है, बाकी अशुद्ध है। व्याख्या देखेंगे, मौज लेंगे। अशुद्ध और शुद्ध। खिवैया, खेवैया होता है, खिवैया नहीं होता है। खा पे जो एक ही मात्रा चढ़ेगी, ना कि ई की मात्रा, ठीक है। न्योछावर, न्योछावर नहीं, नो न्योछावर होता है, यानी कि ये दो मात्रा नहीं, सिंगल मात्रा लगेगी। निरपेक्ष, निरपेक्ष में ये पा पे जो रा टंगेगा, ये टंगेगा नहीं, पूरा ही लिखा जाएगा रा, निरपेक्ष। सिक्सटी नाइन, एक दूसरे को गुर्रम गुर्रा, <laughs> ये गुर्रम गुर्रा क्या था, एक मिनट का समय दो मुझे, याद कर लूं। सवाल था कि कैन एम तिरसठ, तो क्या था, ओ, सॉरी कैन एम तिरसठ नहीं, कैन एम घुर्रम घुर्रा, कैन एम घुर्रम घुर्रा। तो हिंदी में जो तिरसठ लिखा जाएगा वो लिखा जाएगा ऐसे, तो ये है घुर्रम घुर्रा, यानी ये इसकी तरफ घूर रहा है, ये इसकी तरफ घूर रहा है, और ये वर्ड क्या है, ये है सिक्सटी थ्री। तो छः नेम गुर्रम गुर्रा, ठीक है, मजाक था। हाँ, तो सिक्सटी नाइन तक हम आ गए थे। और सिक्सटी नाइन एक वर्तनी शुद्ध को पूछ रहे हैं, ये एक की वर्तनी शुद्ध है और किसकी है वो, पर्यवसान, पर्यवसान सही है, बाकी गलत है। व्याख्या बॉक्स पढ़ेंगे, मौज लेंगे। षट दर्शन ऐसे नहीं, षड दर्शन होगा। अनापेक्षित नहीं, अनपेक्षित होता है। क्लिष्ट नहीं, क्लिष्ट होता है। एक की वर्तनी शुद्ध है और वो है बी। उन्नयन, उन्नयन को देख लीजिए, ऐसे लिखा जाएगा, उ आदना पूराना या उन्ना उन्नयन। बाकी ये भी गलत, ये भी गलत और ये भी गलत। इकहत्तर पे कह रहे हैं एक की वर्तनी शुद्ध है और वो क्या है, ए, आविष्कार। बाकी ये गलत है। व्याख्या देखेंगे शुद्ध क्या क्या है इनके। देवार्षि नहीं देवऋषि होता है। निशब्द नहीं निशब्द होता है। जमाता नहीं जामाता होता है।
बहत्तर में कह रहे हैं कि एक वाक्य शुद्ध है और बाकी अशुद्ध है। पर्वतीय, एक मिनट, पर्वतीय प्रदेश में प्रातःकाल का दृश्य बहुत चित्ताकर्षक होता है, यानी चित्त को आकर्षित करने वाला। सही सा लग रहा है। प्रत्येक धर्म के लिए अच्छा सद्भाव रखना चाहिए, सद्भाव गलत है। हम्म? मेरे वेतन का अधिकांश भाग, अंश का और भाग का मतलब तो एक ही रहा, अंश और भाग मतलब तो एक ही रहा। इस बात का स्पष्टीकरण करना, ये आ गया इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट कर लीजिए इसको। स्पष्टीकरण वाला ज्यादा पूछा जा रहा है, अंतर्धान वाला ज्यादा पूछा जा रहा है। आगे बढ़ते हैं तो इसका उत्तर ए हो जाएगा दोस्तों, इसका हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए। तिहत्तर पे आ जाइए। तिहत्तर में पूछ रहे हैं कि एक की वर्तनी शुद्ध है, तीन की गलत है, एक की शुद्ध है, और वो क्या है, डी, अक्षौणी, अक्षौणी सेना। और किसकी थी, माधव की थी अक्षौणी सेना। तो ये अशुद्ध रहे, ये शुद्ध रहे, देखते चलेंगे। राजमहल नहीं, राजमहल होता है, एक साथ लिखा जाएगा। कोमलांगिनी नहीं, कोमलांगी होती है। निरोग नहीं, नीरोग होता है, ये भी बहुत पूछा जा रहा है, डालो महत्वपूर्ण की सूची में। प्रश्न संख्या चौहत्तर में कह रहे हैं कि एक वाक्य शुद्ध शुद्ध है, एक शुद्ध है, और वो क्या है, ये बी वाला, अच्छे लेखन के लिए शब्द संयम आवश्यक है, और ये बात सत्य है। पिचहत्तर में कह रहे हैं एक वाक्य शुद्ध है, और वो क्या है, ये शिक्षा प्रणाली जनोपयोगी होनी चाहिए। खेत जोतने के लिए पारंपरिक उपादान हल का स्थान अब ट्रैक्टर ने ले लिया है। पारंपरिक। निरपराधी वो क्या होता है, श्रीमती रेड्डी जिस स्तर की नृत्यांगना है उनके पति उस स्तर के <laughs> नृत्यांगन नहीं, नर्तक होता है भैया। पिचहत्तर, छिहत्तर, छिहत्तर में कह रहे हैं शुद्ध वाक्य सी शुद्ध है, गांधी जी चरखा चलाते थे ना कि काटते थे। एक वाक्य शुद्ध है इकहत्तर में, कौन सा है वो, ए। स्वामी विवेकानंद का भाषण सुनकर उपहास उड़ाने वाले अमेरिकियों पर घड़ों पानी पड़ गया। और बाकी तीन गलत हैं। बाजार का साप्ताहिक अवकाश सोमवार को रहता है, गलत है। आगे बढ़ते हैं, अठहत्तर देखेंगे। वाक्य में शुद्ध, निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य है कौन सा, डी, मेरे घर के पास हलवाई की एक दुकान है। मेरे घर के पास हलवाई की एक दुकान है। ओके।
सेवेंटी नाइन वाक्यों में शुद्ध वाक्य है कौन सा? डी, श्री कृष्ण के अनेक नाम हैं। और ये जो आप सेंटेंस देख रहे हैं इसको जरा मैं हाईलाइट कर दूं, श्री कृष्ण के अनेक नाम हैं, ये बार बार पूछा जाता रहा है, पूछा जाता रहेगा। महत्वपूर्ण की दृष्टि से इसको लिस्ट में लगा दीजिए। अस्सी, निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य है कौन सा है? बी, देखो फूलों पर भौरे गुंजार कर रहे हैं। इक्यासी, पूछा है कि वाक्यों में शुद्ध वाक्य कौन सा है, वो है सी, उसकी शंका का समाधान हो गया। शंका का समाधान करो जी। बयासी कह रहे हैं कि शुद्ध संयुक्त वाक्य का उदाहरण है। संयुक्त वाक्य का उदाहरण पूछ लिया जी इन्होंने। संयुक्त वाक्य कौन सा? उसमें दो ऐड होते हैं वाक्य। मुझे परीक्षा देनी है और मैं गोरखपुर जा रहा हूँ, दो वाक्य ऐड हो गए ना और के जरिए। ये मुझे परीक्षा देनी है, मैं गोरखपुर जा रहा हूँ, तो यही है। तिरासी <clears throat> पूछ रहे हैं <clears throat> शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कहाँ थे? तिरासी में थे शुद्ध वर्तनी वाला शब्द, यह है श्रृंगार, ऐसे लिखा जाता है श्रृंगार। इंपॉर्टेंट है श्रृंगार शब्द भी, ये ध्यान रखना, महत्वपूर्ण की सूची में रखना इसको भी। चौरासी में कह रहे हैं कि शुद्ध वाक्य बताइए। शुद्ध वाक्य है डी, मैं कहता हूं। हम कहता हूं गलत है, मैं कहते हैं गलत है, हम कहती हूं गलत है। अगला है कि निम्न में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, क्या है? उज्जवल। इंपॉर्टेंट है भाई साहब, ये इंपॉर्टेंट है। ये कितनी बार पूछा देख रहे हो, one two three four five six, दो हजार आठ, देखो दो हजार आठ, दो हजार बारह, दो हजार चौदह, दो हजार पंद्रह, दो हजार अट्ठारह, दो हजार दस, तो इसको इम्पोर्टेंट मान लो साहब। कह रहे हैं कि किसकी वर्तनी शुद्ध है? संन्यास की वर्तनी शुद्ध है, ये गलत, ये गलत, ये भी गलत। व्याख्या देखते हुए चलेंगे। व्याख्या में क्या है, ये इधर अशुद्ध दे रखे हैं, ये है प्रत्युपकार, जो कि ये सब बनेगा नहीं, ऐसे बनेगा प्रत्युपकार। दुरावस्था कैसे बनेगी? इस तरह से बनेगी दुरावस्था। कैलाश नहीं कैलाश, ठीक है। यह है कि अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा? ये डी, इस तरह नहीं लिखा जाएगा। किस तरह लिखा जाएगा? ये लिखा जाएगा जी इस तरह से, उपर्युक्त।
उपरोक्त कुछ नहीं होता, उपर्युक्त होता है। अठासी में कह रहे हैं कि वाक्यों में से एक वाक्य अशुद्ध है, एक अशुद्ध है बाकी शुद्ध है। काशी सदैव से भारतीय संस्कृति का केंद्र रहा है, ये भी वाक्य महत्वपूर्ण की दृष्टि से लिस्ट में लगा दीजिए। बाकी तो तुम जानती हो गांधी जी चरखा चलाना स्वदेशी प्रतीक समझते थे, कातना आएगा वह, सॉरी हाँ चलाना आएगा। और वन जीवन में कष्टों में सीता अनुगमन को रोक नहीं सकी अपनी कुशल, बाकी सब सही है। 89 पे हम आ गए हैं। पूछा है कि शुद्ध वाक्य कौन सा है और वो है सी, वे सब प्रकार के दोषों से मुक्त हैं, के ग्रस्त हैं। <laughs> निम्नलिखित वाक्यों में से एक वाक्य शुद्ध है और वो क्या है ये, पृथ्वीराज चौहान ने यदि राजनीतिक चातुर्य का परिचय दिया होता तो आज भारत का इतिहास कुछ और ही होता। ये हमारा शुद्ध है। बाकी गिलास ऊपर तक दूध से ठसाठस भरा है, ठसाठस लबालब होता है भाई। प्रबुद्ध विद्यार्थियों को शिक्षक का केवल संकेत मात्र, मात्र भी आ गया, केवल भी आ गया, ऐसे कैसे हो जाएगा। शिक्षक ने विद्यार्थियों को आतंकवाद के ऊपर निबंध लिखने का आदेश दिया, ऊपर पर होगा खाली, ऊपर गलत है। हम पहुंचेंगे 91 पे, 90 था ना ये, 90 था, 91 पे आ जाइए। लिखा है कि कौन सा वाक्य शुद्ध है और वो है ए, आइंस्टीन के पास विलक्षण बुद्धि थी, विचित्र बुद्धि नहीं थी, अलौकिक भी नहीं थी, दैवीय भी नहीं थी, कैसी थी, विलक्षण थी, और दैवीय तो बिल्कुल नहीं थी, <laughs> दैवीय नहीं थी। 92 में कह रहे हैं कौन सा वाक्य शुद्ध है, शरतकालीन दिनों में, अच्छा चंद्रमा की शोभा देखने योग्य होती है। फिर कह रहे हैं कि शरद काल के दिनों में चंद्रमा की शोभा देखने योग्य होती है, शरत काल में चंद्रमा की शोभा देखने योग्य होती है, ये शुद्ध है। आगे आइए, कौन सा वाक्य शुद्ध है? बी, दही खट्टा है, ना कि खट्टी है, खटास और खटाई ये सब गलत है। शुद्ध वाक्य, सुरेश के लिए एक पत्र लिखना है, पाती लिखनी है गलत, पाती गलत, लिखनी गलत। 95 कौन सा वाक्य शुद्ध है? यह आंखों देखी घटना है। अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द पूछ रहे हैं, बी निश्चेष्ट, ये अशुद्ध है। बाकी पारलौकिक सही है, दुर्ध दुर्धर्ष सही है और आशीर्वाद भी बिल्कुल सही है।
आशीर्वाद से याद आया कि तुम्हें रा कैसेट कहाँ टंगता है और पढ़ा कहाँ जाता है, वो चीज़ बताऊँगा मैं अभी। 97 शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, क्या है? धोबिन। धोबिनी नहीं होता, ये भी गलत, धोबीन गलत और धोबनी गलत, धोबिन होता है। अट्ठानवे में है कि शुद्ध वर्तनी वाला शब्द, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है बी, भागीरथी। इस तरह लिखा जाएगा भागीरथी, ध्यान देंगे। 99 शुद्ध वर्तनी वाला पूछ रहे हैं, क्या हो जाएगा? विरहिणी। हंड्रेड शुद्ध वर्तनी वाला शब्द पूछ रहे हैं सब हंड्रेड में। हंड्रेड में पूछा है अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द, वो क्या है? ये समुज्जल। ये भी ठीक, ये भी ठीक, ये भी ठीक। और ये प्रज्वलित, समुज्ज्वल, उज्ज्वल, यानी जिनमें जा आ रहे हों दो तीन, इस तरह के शब्द तो महत्वपूर्ण मान के चलिए बिल्कुल। तो बात चल रही थी कि ये जो रा होता है, जो टंगता जो है ऊपर, ये कैसे पढ़ा जाता है। तो इसका सिंपल सा मैं एक आपको पहचान बताऊंगा। जैसे ये लिखा गया आशीर्वाद, अब इसको जरा स्लो मोशन में पढ़ के देखना। आशीर्वाद, आशीर्वाद, यानी कि जिस अक्षर पे लगा है उससे जस्ट पहले पढ़ा जा रहा है, ठीक है, आशीर्वाद। तो अब कभी भूलना मत इसको, जिस भी अक्षर पे, जिस भी शब्द पे ये लगा होगा, ठीक है, उससे पहले ही पढ़ा जाएगा, उसके जस्ट पहले पढ़ा जाएगा। तो फिर मुलाकात होगी दोस्तों अगली वीडियो में। और ये मेरे लिए तो बहुत प्रसन्नता का विषय है कि समीक्षा अधिकारी में पूछे जाने वाला हिंदी का जो सिलेबस था, पाठ्यक्रम था, उसमें छह टॉपिक आते हैं, छह के छह हमने कवर कर लिए हैं। और इन वीडियोज़ को आप देखिए, कोई भी त्रुटि यदि पाई जाती है तो जैसा कि हर वीडियो में मैंने कहा है कि कोई भी यदि मेरी गलती है तो उसे मुझे बताइए, जिस तरह भी बता सकें। और सबसे आसान तरीका कि कमेंट करके बताइए, वो कमेंट पब्लिकली होगा, उससे मुझे भी प्रभाव पड़ेगा, मैं देखूंगा उसको। जहाँ भी कमी है, कोई गलती है, उसको मैं सुधार करूँगा। और वीडियोज कैसी लगी, ये एक हमने पहली एक हमारी कोशिश है समीक्षा अधिकारी के लिए, वो भी हिंदी का पाठ्यक्रम हमने उठाया और ये छः के छः टॉपिक हमने कवर करे हैं। कैसी वीडियो आपको लगी है ये कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। फिर मुलाकात होगी।
और अब जो हम लेके आएंगे आपके लिए घटना चक्र की वीडियो लेके आएंगे अब, उसमें भी प्रीवियस ही रहेगा, वो भी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा आपके लिए, उसको हम लेकर आ रहे हैं, तो देखना ना भूलें हमारे अपने चैनल ACP350 यानी कि ACP350 पर। तो ठीक है दोस्तों, लाइक कीजिए, सपोर्ट कीजिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों के साथ साझा कीजिए और आपके सपोर्ट की हमें ज़रूरत है। और हाँ, आपका फीडबैक हमारे लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट, वेरी वैल्यूएबल, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।